दोस्तों, हमारे फार्म में जो ऊपर की तरफ ये जाली लगी हुई थी, ये जब हमने फार्म बनाया था तो हल्की क्वालिटी की लगवाई थी, काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर थी वो, तो जंक लगने की वजह से वो ख़राब हो गई थी, मतलब रस्टिंग की वजह से काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो गई थी, तो उसको हमने चेंज करा दिया है। हमने जो फार्म के बाहर जाली इस्तेमाल की थी ना, वही जाली मजबूत वाली हमने इसमें इस्तेमाल की है। तो अब काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, बिल्कुल खुला खुला लग रहा है, क्योंकि एकदम नई जाली है तो लाइट भी काफ़ी ज़्यादा आ रही है ऊपर से, क्योंकि कुछ टाइम बाद जाली गंदी हो जाती है। तो अब इसको हमने चेंज कराया है, ये तो भाई बहुत लंबा टाइम चलेगी। और भाई इसके ऊपर अब हम ठंड में पर्दे लगा देंगे, जिससे कि फार्म के अंदर ठंड नहीं लगेगी चिक्स को। लेकिन जैसे जैसे मुर्गे बड़े होते जाएंगे तो उसको हम कहीं कहीं से खोल देंगे, जिससे कि फार्म के अंदर गैस भी नहीं बनेगी, तो वेंटिलेशन का काम प्रॉपर चलेगा यहाँ से। तो मैं आपको भी कहना चाहूँगा, आप अगर सीमेंट वाली शीट का या किसी भी तरह का फार्म बना रहे हो ना, तो उसमें वेंटिलेशन का कुछ नया जुगाड़ बनाएं, जैसे कि इस फार्म में है। और भाई इसके अंदर बारिश भी नहीं आती, क्योंकि ये जो सीमेंट वाली शीट है ना, ये लगभग डेढ़ फीट तक बाहर निकली हुई है, तो बारिश आने का कोई भी चांस नहीं है। और इसके ऊपर जाली हम इसलिए लगवाते हैं जिससे कि जंगली जानवर अंदर आकर के नुकसान ना करें, क्योंकि बिल्ली नेवला अगर इसके ऊपर जाली ना लगाएं तो अंदर आ सकते हैं और मुर्गों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। काफ़ी सारे फार्मर भाई इस पर जाली नहीं लगवाते, तो उनको मैं कहना चाहूँगा जाली ज़रूर लगवा लें, वरना आपको नुकसान हो जाएगा। हमारे फार्म में तो लगी हुई है, मैं आपको जाली भी दिखा देता हूँ कि कैसी जाली है, कितने रुपए का ये बंडल आया था। दोस्तों ये रहा जाली का बंडल जो कि हमने अपने फार्म में इस्तेमाल किया है, और इसका रेट भी मैं आपको बता देता हूँ। ये हमें पिचासी रुपये पर किलो के हिसाब से मिली है, एट्टी फाइव रुपीज़ पर के जी के हिसाब से। आपके एरिया में थोड़ा कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। अभी जो है ये काफ़ी ज़्यादा महंगा रेट है, इससे पहले हमें सस्ते रेट पर भी मिली थी ये, क्योंकि भाई लोहे पर रेट बढ़ चुका है तो भाई ये थोड़ा महंगी मिली है। और ये जो तार है ना, इससे इसको बंधवाया जाता है, ऊपर लगा करके तार से बाइंडिंग की जाती है। देखो काफ़ी ज़्यादा हैवी तार है अभी। और अगर आप ये ख़रीदना चाहते हो तो आसपास के जहाँ पर लोहे के सामान मिलते हैं ना, जैसे पाइप, तो वहाँ पर ये आपको अवेलेबल हो जाएगी और मिल जाएगी। तो आप ये जाली इस्तेमाल करिए। मैं आपको पास में से भी दिखा देता हूँ। ये देखिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी है इसकी, ये देखो। और ये लगभग आप मेरे हिसाब से अगर एक बार अपने फार्म में लगा लोगे तो चेंज नहीं करानी होगी आपको, ये काफ़ी लंबा टाइम तक चलेगी। तो मिलते हैं दोस्तों कल एक नई वीडियो के साथ में।